केंद्रिय मंत्री मंडल के मेरे सभी साथी गण देश के कोने कोने से यहाँ इस भव्य भवन में पधारे मेरे प्यारे भाई भेन देश के सत्तर से जादा सहरों से जुड़े मेरे सभी साथी अन्य महानुभाव और मेरे परिवार जनो आज भगवान विश्वकर्मा की जैन्ती है ये दिन हमारे पारमपारी कारीगरों और शिल्प कारों को समर्पित है मैं समस्त देशवासियों को विश्वकर्मा जैन्ती की अनेक अनेक शुबकामनाय देता हूँ मुझे खुशी है कि आज के दिन मुझे देश भर के लाखों विश्वकर्मा साथियों से जुडने का अउसर मिला है अब से कुछ देर पहले मेरी अनेकों विश्वकर्मा भाई बेनों से बात भी हुई है और मुझे हाने में विलम भी इसलिए हुआ कि मैं उनसे जरा बातों करने में लग गया और नीचे जो एक्जिविशन बना है वो भी इतना शांदार है कि निकलने का मन नहीं करता था और मेरा से आप सबसे भी आगर है कि आप जरूर उसको देखे और मुझे बताया गया कि अभी दो-तिन दिन और चलने वाला है तो खास करके दिल्ली वाश्यों से मैं जरूर कहूंगा कि वो जरूर देखे साथियों भगवान विश्वकर्मा के आसिरवात से आज प्रधान मंत्री विश्वकर्मा योजना का आरब हो रहा है हाथ के हुनर से औजारों से परंपरागत रुप से काम करने वाले लाखों परिवारों के लिए पी-एम विश्वकर्मा योजना उम्मीद की एक नई कीरण बनकर आ रही है मेरे परिवार जनो इस योजना के साथ ही आज देश को इंटर्रेस्नल एक्जिबेशन सेंटर यशो भुमी यशो भुमी भी मिला है जिस प्रकार का काम यहां हुआ है उसमें मेरे स्रमीक भाईयों और बहनों का मेरे विश्वकर्मा भाईयों बहनों का तप नजर आता है तपस्या नजर आती है मैं आज यशो भुमी को देश के हर स्रमिक को समर्पित करता हूँ हर विश्वकर्मा साथी को समर्पित करता हूँ बड़ी संख्या में हमारे विश्वकर्मा साथी भी यशो भुमी के लाभारती होने वाले हैं आज इस कारकम में जो हजारों विश्वकर्मा साथी हमारे साथ विडियो के माध्यम से जुड़े हैं उन्हें में विशेश तोर पर ये बताना चाहता हूँ गाउं गाउं में आप जो सामान बनाते हैं जो शिल्प जिस आर्ट का स्रेजन करते हैं उसको दुनिया तक पहुंचाएने का ये बहुत बड़ा वाइबरंट सेंटर ससक्त माध्यम बनने वाला है ये आपकी कला आपके कौशल आपकी आर्ट को दुनिया के सामने सोकेस करेगा ये भारत के लोकल प्रोड़क को ग्लोबल बनाने में बहुत बड़ी भूमी का निभाएगा मेरे परिवार जनो हमारे हाँ स्वास्त्रों में कहा गया है यो विश्वम जगतम यो विश्वम जगतम करोथ से से सव विश्वकर्मा अर्थात जो समस्त्र संसार की रचना या उससे जुड़े निर्मान कारिय को करता है उसे विश्वकर्मा कहते है हजारों वर्सों से जो साथी भारत की समर्दी के मूल में रहे है वो हमारे विश्वकर्मा ही है जैसे हमारे सरीर में रीड की हड़ी की भूमिका होती है वैसे ही समाज जिवन में इन विश्वकर्मा साथियों की बहुत महत्वपुर्द भूमिका होती है हमारे विश्वकर्मा साथी उस काम उस हुनर से जुड़े है जिनके बिना रोज मरा की जिन्दगी की कलपना भी मुश्किल है आप देखिए हमारी क्रशी व्यवस्था में लोहार के बिना कुछ क्या संभव है नहीं है गाव देहात में जूते बनाने वाले हो बाल काटने वाले हो कपड़े सिलने वाले दरजी हो इनकी एहमियत कभी खत्म नहीं हो सकती फ्रीज के दोर में भी लोग आज मटके और सुराई का पानी पिना पसंद करते हैं दुनिया कितनी भी आगे बढ़ जाएं टेकनोलोजी कहीं भी पहुँच जाए लेकिन इनकी भूमी का इनका महत्वा हमेशा रहेगा और इसलिए आज समय की मांग है कि इन विश्वकर्मा साथियों को पहचाना जाए उन्हें हर तरह से सपोर्ट किया जाए साथियों हमारी सरकार अपने विश्वकर्मा भाई बहनों को और उनका सम्मान बढ़ाने का उनका सामर्थ बढ़ाने और उनकी सम्रुद्धी बढ़ाने के लिए आज सरकार एक सहयोगी बन करके आपके पास आई है अभी सोजना में अठारा अलग अलग तरह का काम करने वाले विश्वकर्मा साथियों पर फोकस किया गया है और शायदी कोई गाउँ ऐसा होगा कि जहां इस अठारा प्रकार के काम करने वाले लोग नखो इन में लकडी का काम करने वाले कार्पेंटर लकडी के खिलोने बनाने वाले कारिकर लोहे का काम करने वाले लोहार सोने के आभुशन बनाने वाले सुनार मिट्टी का काम करने वाले कुमार मुर्तिया बनाने वाले मुर्तिकार जूते बनाने वाले भाई राजमिस्ति का काम करने वाले लोग हैर कटिंग करने वाले लोग कपड़े धुलने वाले लोग कपड़े सिलने वाले लोग माला बनाने वाले फिजिनेट बनाने वाले नाव बनाने वाले से अलग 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 के तरहत रह के काम करने वाले साथियों को शामिल किया गया है PM विश्व कर्मा योजना पर सरकार अभी 13,000 करोड रुपिये खर्च करने वाली है मेरे परिवार जनो कुछ साल पहले करीब 35 साल हो गए होंगे मैं एक बाए यूरोप में ब्रसल्ज गया था तो महां कुछ समय था तो मुझे वहां के जो मेरे होस्ट से वो एक ज्वैलरी का एक्जिविशन था वो देखने के ले ले गए तो मैं जिग्यासा से जरा पूछ रहा था उनको कि यहां यहां यह चीजों का मार्केट कैसा होता है क्या होता है तो मेरे लिए बड़ा सर्प्राइज था उन्होंने कहा साथ यहां जो मशीन से बनी हुई ज्वैलरी है उसकी डिमांड कम से कम होती है जो हाथ से बनी हुई ज्वैलरी है लोग महंगई से महंगे पैसे दे करके भी उसको खरिदना पसंद करते हैं आप सभी हाथ से अपने हुणर से जो बारी काम करते हैं दुनिया में उसकी डिमांड बढ़ रही है आज कल हम देखते हैं कि बड़ी-बड़ी कमपनियां भी अपने प्रोड़क्ट बनाने के लिए अपना काम दूसरी छोटी-छोटी कमपनियों को देती है यह पूरी दुनिया में एक बहुत बड़ा इंडस्री है आउट्सोर्सिंग का काम भी हमारे इनी विश्वकर्मा साथियों के पास आए आप बड़ी सप्लाई चेन का हिस्सा बने हम इसके लिए आपको तयार करने की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं हम दुनिया की बड़ी बड़ी कमपनिया आपके दरवाजे पर आकर के खड़ी रहें आपके दरवाजे पर दस्तक दें बोख्षमता आपके अंदर लाना चाहते हैं इसलिए ये योजना विश्वकर्मा साथियों को आदुनिक यूग में ले जाने का प्रयास है उनका सामर्थ बढ़ाने का प्रयास है साथियों बदलते हुए इस समय में हमारे विश्वकर्मा भाई बहनों के लिए ट्रेनिंग, टेकनोलोजी और टूल्स बहुत ही आवश्वकर्मा योजना के जरिये आप सब साथियों को सरकार के द्वारा ट्रेनिंग देने पर बहुत जोड दिया गया है ट्रेनिंग के दौरान भी क्योंकि आप रोज मरा की मेहनत करके कमाने खाने वाले लोग है इसलिए ट्रेनिंग दर्मियान भी आपको हर रोज पांसो रुपिया भत्ता सरकार की तरब से दिया जाएगा आपको आदुनिक टूल किट के लिए पंदरा हजार रुपिय का टूल किट वाउचर भी मिलेगा आप जो सामान बनाएंगे उसकी ब्रांडिंग और पैकेजिंग से लेकर मार्केटिंग में भी सरकार हर तरह से मदद करेंगे और बडले में सरकार आपसे चाहती हैं कि आप टूल किट उसी दुकान से खरीदे जो जी एस्टी रेजिस्टर है खाला बजार ही नहीं चलेगी और दूसरा मेरा आगर है ये टूल्स मेड इन इंडिया ही होने चाहिए मेरे परिवार जनो अगर आप अपना कारोबार बढ़ाना चाहते है तो शुरुवाती पुंजी की दिकप ना आए इसका भी ध्यान सरकार ने रखा है इस योजना के तहट विश्व कर्मा साथ्यों को बिना गरंटी मांगे जब बैंक आपसे गरंटी ने मांगती है तो आपकी गरंटी मोदी देता है बिना गरंटी मांगे तीन लाख रुपिये तक का कर्ज मिलेगा आपका रण मिलेगा और ये भी सुनिशित किया गया है कि इस रण का ब्याज बहुत ही कम रहे सरकार ने प्रावधान ये किया है कि पहली बार में अगर आपने के ट्रेनिंग हो गई आपने नए टूल ले लिए तो पहली बार आपको एक लाख रुपिये तक का रण मिलेगा और जब आप ये चुका देंगे ताकि पता चलेगा कि काम हो रहा है तो फिर आपको दो लाख रुपिया का रण और उपलब्द होगा मेरे परिवार जनों आज देश में वो सरकार है जो वन्चीतों को वरियता देती है ये हमारी सरकार ही है जो वन डिस्ट्रिक वन प्रोड़क योजना के जरिये हर जिले के विशेश उत्पादों को बढ़ावा दे रही है हमारी सरकार ने ही पहली बार रेडी पट्री ठेले वालों को पी-म स्वन इधी के तहट मदद किये बैंक के दरबाजे उनके लिए खोल दिये है यह हमारी ही सरकार है जिसने आजादी के बाद पहली बार बंजारा और गुमंत जनजातियों की परवा की है ये हमारी ही सरकार है जिसने आजाजी के बाद पहली बार दिव्यांग जनों के लिए हरस्तार हरस्तान पर विशेश सुविधाई विख्सित की है जिसे कोई नहीं पुस्ता उसके लिए गरीब का ये बेटा मोदी उसका सेवक बनकर आया है सबको सम्मान का जीवन देना सभी तक सुविधा पहुचाना ये मोदी की गारंटी है मेरे परिवार जनों जब टेकनलोजी और ट्रेडिशन मिलते हैं तो क्या कमाल होता है ये पूरी दुनिया ने जी ट्वेंटी क्राप बाजार में भी देखा है जी ट्वेंटी में हिस्सा लेने के लिए जो विजे सी महमान आये थे उनको भी गिप में हमने विश्व कर्मा साथियों के बनाये सामान ही बेंट में दिये लोकल के लिए वोकल का ये समर्पन हम सभी का पूरे देश का दाइत्व है क्यों इसमें ठंडे पड़ गए ना न मैं करूँ तो खो ताली बजाते हो आपको कर रेगी बाद आये तो उनक्याते हो आप मुझे बताईए हमारे देश में जो चीज़ें हमारे कारिगर बनाते हैं हमारे लोग बनाते हैं वो दुनिया के बाजार में पहुंचनी चाहिए दुनिया के बाजार में बिकनी चाहिए नहीं बिकनी चाहिए तो ये काम पहले लोकल के लिए वोकल बनना पड़ेगा और फिर लोकल को ग्लोबल करना होगा साथियों अब गणेश चतुर्थी धन्तेरत दिपावली सहीत अनेक तोहार आने वाले हैं मैं सभी देश वासियों से लोकल खरिदने का आगर करूंगा और जब मैं लोकल खरिदने की बात करता हूँ तो कुछ लोगों को इतना ही लगता है कि दिवाली के दिये ले ले बाद और कुछ ने हर छोटी मोटी चीज कोई भी बड़ा सामान खरिदे जिसमें हमारे विश्व कर्मा साथियों की चाप हो भारत की मिट्टी और पसेज़े की महेक हो मेरे वाद परिवार जनो आज का विश्वित होता हुआ भारत हर छेत्र में अपनी नई पहचान बना रहा है कुछ दिन पहले हमने देखा है कि कैसे भारत मंडबग को लेकर दुनिया भर में चर्चा हुई है ये इंटरनेशनल एग्जिबिशन सेंटर यशो भूमी इसी परमपरा को और भव्यता से आगे बढ़ाता है और यशो भूमी का सीधा जिदा थन्देश है इस भूमी पर जो भी होगा यश ही यश्प्राप्त होने वाला है ये भविश्य के भारत को सोकेस करने ने का एक शांदार सेंटर बढ़ेगा साथियो भारत के बड़े आर्थिक सामर्थ बड़ी व्यापारी क्शक्ति को सोकेस करने के लिए भारत की राज़दानिवें जैसा सेंटर होना चाहिए ये वो सेंटर है इसमें मल्टी मोडल कनेक्टिविटी और पी-म गति शक्ती के दर्शन एक साथ होते हैं अब देखिए ये एरपोर्ट के पास में है इसको एरपोर्ट से कनेक्ट करने के लिए मेट्रो की सुविधा दी गई है आज यहाँ मेट्रो स्टेशन का भी उद्गाटन हुआ है इस मेट्रो स्टेशन सीधा इस कॉम्प्लेश से जुड़ा हुआ है इस मेट्रो सुविधा के चलते दिल्ली के अलग हिस्सों से लोग का समय बहुत आसानी से कम समय में यह यहाँ पहुच पाएंगे यहाँ जो लोग आएंगे उनके लिए ठैरने का मनोरंजन का शॉपिंग का टुरियम का पूरा इंतजाम यही इस पूरे इकोसिस्टिम में बनाया हुआ है पूरी वबस्ता में बना हुआ है मेरे परिवार जनों बदलते हुए समय के साथ विकास के रोजगार के नए नए सेक्टर्स भी बनते है आज से 50-60 साल पहले कोई इतनी बड़ी IT इंडिस्ट्री के बारे में सोज भी नहीं सकता था आज से 30-35 साल पहले सोचल मीडिया भी एक कलपना भरी था अब दुनिया में एक और बड़ा सेक्टर बन रहा है जिसमें भारत के लिए असीम संभावना है यह सेक्टर है कांफरेंस टूरीजम का पूरी दुनिया में कांफरेंस टूरीजम इंडिस्ट्री पचीस लाग करोड से भी जादा है हर साल दुनिया में 32,000 से भी जादा बड़ी एक्जिबिशन लगती है एक्ष्पो होते है आप कलपना कर सकते हैं जिस देश की आबादी 25 करोड होगी लोग वहां भी कर देते हैं यहां तो 140 करोड के आबादी है जो आएगा वो माला माल हो जाएगा बहुत बड़ा मार्केट है कॉन्फरेंस टूरिजम के लिए आने वाले लोग एक सामान ने टूरिस्ट की अपेक्षा कई गुना जादा पैसा खर्च करते हैं इतनी बड़ी इंडस्री में भारत की हिस्सेदारी सिर्फ एक परसेंट है सिर्फ एक परसेंट भारत की ही अनेकों बड़ी कबडियां हर साल अपने इवेंट्स बहार करना के लिए मजबूर हो जाती है आप कलपना कर सकते हैं कि देश और दुनिया का इतना बड़ा मार्केट हमारे सामने हैं अब आज का नया भारत खुद को कांफरेंस टूरिजम के लिए भी तैयार कर रहा है और साथियों आप सब जानते हैं एडवेंचर टूरिजम एडवेंचर टूरिजम वही होगा जहां एडवेंचर के साधन संसाधन हो मेडिकल टूरिजम वही होगा जहां आधुनिक चिकित्सा सुविदाय हो स्पिरिचल टूरिजम वही होगा जहां एतियासिक धार्मिक स्पिरिचल एक्टिविटी हो हैरिटेज टूरिजम भी वही होगा जहां हिस्ट्री और हैरिटेज का बहुल्य हो इसी तरह conference tourism भी वही होगा जहाँ events के लिए, meetings के लिए, exhibition के लिए जरूरी साधन संसाधन हो इसलिए भारत मंडपम और यशो भूमी ये ऐसे center है वो बिल्ली को conference tourism का सबसे बड़ा हब बनाने जा रहे अकेले यशो भूमी सेंटर से ही लाखों युवाओं को रोजगार मिलने की संभावना है यशो भूमी भविश्य में एक ऐसा स्थान बनेगा जहाँ दुनिया भर के देशों से लोग international conference, meetings, exhibitions इन सब के लिए क्यों लगने वाली है आज मैं दुनिया भर के देशों में एक्जिबिशान और events इंडस्टी चे जुड़े लोगों को हिंदुस्तान में, दिल्ली में, यशो भूमी में विश्य इस्टुप से आमंत्रित करता हूँ मैं देश की पूरा पस्टीम उत्तर दख्षेन, हार छेत्र की फिल्म इंडस्ट्री, टीवी इंडस्ट्री को आमंत्रित करूँगा आप अपने अवार्ड्स हमारा फिल्म फेस्टिवल यहां आयोजित करिए, फिल्मे के पहले शो यहां आयोजित करिए मैं इंटरनेशनल इवेंट्स, कमपनीज, एक्जिमिशन सेक्टर से जुड़े लोगों को भी भारत मंदपाम और यशो भूमी से जुड़ने को आमंत्रित करता हूँ मेरा परिवार जानो, मुझे विश्वात है, भारत मंदपाम हो या यशो भूमी, ये भारत के आतिथ्य, भारत की स्रेश्टता और भारत की भव्यता के प्रतीक बनेंगे भारत मंदपाम और ये यशो भूमी, दोनों में ही भारतिय संस्कृति और अत्या दुनित सुविधाओं इन दोनों का संगम है आज ये दोनों भंवे प्रतिश्टान, नए भारत की यश्गाथा, देश और दुनिया के सामने गा रहे, इनमें नए भारत की आकांच्छाओं का प्रतिमिम्ब भी है, जो अपने लिए सबसे बहतरीन सुविधाएं चाहता है साथियों मेरे शब्द लिख्के रखिये, भारत अब रुकने वाला नहीं है हमें चलते रहना है, नए लख्ष बनाते रहना है, और उस नए लख्षों को पाकर के ही चैन से बैठना है और ये हम सभी के परिशम और परिशम की प्राकास्टां देश को 2047 में दुनिया के सामने डंकी की चोड़ पर विख्षित भारत के रुप में खड़ा कर देंगे, ये संकल्प ले करके चलता है ये समय हम सभी के लिए जुट जाने का समय है हमारे विश्व कर्मा साथी मेकिन इंडिया की शान है और इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर की इस्तान को दुनिया के सामने सोकेश करने का माध्यम बनेगा एक बार फिर सभी विश्व कर्मा साथीों को ये बहुत बड़ी आशावादी योजना के लिए मैं बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ ये नया सेंटर यशो भुमी भारत के यश्का प्रतिक बने दिल्ली की शान को और बढ़ाए इसी मंगल कामना के साथ आप सभी को बहुत बहुत सुब कामना है बहुत बहुत धन्यवाद नबश्कार लोकशाही मराठी आइकार पहा जागरूक रहा